नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो Rohilogy. This is brief introduction about me. आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, मेरा आईडी है रोहित कुमार बी के नाम से। अगर आप चाहें तो मुझसे जुड़ सकते हैं टेलीग्राम पे, रोहिलॉजी टाइप करें टेलीग्राम में और वहां से आप जुड़ सकते हैं अगर आपको किसी भी वीडियोस की पीडीएफ चाहिए तो। चलिए बात करते हैं मेन मुद्दे की। देखिए, इन दिनों हो क्या रहा है कि इलीगल सेल हो रहा है HTBt COTTON का। अभी तक आपने BT COTTON का नाम सुना होगा, पर यह नया चीज जो इसमें जुड़ा है यह है HT। HT का मतलब क्या है? Herbicide-tolerant. यह जो नया वेरिएंट है COTTON का, ये herbicide-tolerant है और मार्केट में इसका ऑलमोस्ट डबल सेल हो रहा है। मतलब जितना BT COTTON बिकता है उससे कहीं ज्यादा इसकी बिक्री हो रही है HTBt COTTON की। अब सवाल यहां पे यह उठता है कि यह इलीगल क्यों है? इलीगल इसलिए है क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको परमिशन नहीं दिया है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने किसको परमिशन दिया है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सिर्फ BT COTTON के कॉमर्शियल प्रोडक्शन को अप्रूवल दिया है और उसी का कॉमर्शियल प्रोडक्शन होता है। बट इसका एक नया वेरिएंट आ गया है जो है HTBt COTTON और इसका सेल मार्केट में ज्यादा है। देखिए, जैसा कि डेटा है इस बार का कि पिछले साल ऑलमोस्ट 30 लाख पैकेट बिके थे, इस बार 75 लाख पैकेट बिके हैं। तो इसलिए थोड़ा सा यह कंसर्न है क्योंकि इन्वायरमेंट को काफी लॉस कर सकता है, इन्वायरमेंटल लॉस काफी ज्यादा है इससे। तो इसलिए कुछ इंडस्ट्री लॉबीज ने, मतलब कुछ एक संस्था है जिन्होंने इसके रिगार्डिंग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में स्पेशली एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री को यह कंप्लेन किया है और बोला है और डिमांड किया है कि इसके खिलाफ कुछ एक्शन लिया जाए और इसको रोका जाए और जो भी इसको सेल कर रहे हैं उसके खिलाफ एक्शन लिया जाए और उसको पनिशमेंट दिया जाए। तो इसका मेन लॉस क्या है? मेन लॉस है कि serious environmental and economic consequences है। मतलब इकोनॉमिक लॉस भी होने वाला है और इन्वायरमेंटल लॉस भी होने वाला है। इन्वायरमेंटल लॉस कैसे होगा? इसके वजह से क्या हो रहा है कि और भी जो वीड हैं, जो मार्केट में जितने भी हर्बिसाइड बिक रहे हैं, सारा अगर आप अप्लाई कर दीजिएगा उसके बाद भी बाकी वीड भी नहीं मर पाएगा। क्यों नहीं मर पाएगा? उसके पीछे ये रीजन है। अब देखिए, सबसे पहले ये जाने HTBt COTTON के बारे में। देखिए, BT COTTON पहले से हम लोग जानते हैं, जिसका कॉमर्शियल प्रोडक्शन के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने परमिशन दे रखा है। HT लगा है इसमें, herbicide-tolerant है। तो ये बॉलवॉर्म के लिए रेजिस्टेंट है और HT जो है, HTBt COTTON जो है, यह ग्लाइफोसेट को लेकर रेजिस्टेंट है। ग्लाइफोसेट एक ब्रॉड लीफ हर्बिसाइड है जिसका यूज ज्यादातर किया जाता है बड़े-बड़े घासों को मारने के लिए। तो ये क्या हो रहा है कि एक नया वेरिएंट आ गया है BT cotton का, जिससे लोगों को डर है। और डर क्यों है? डर इसलिए है क्योंकि यह इन्वायरमेंट में बहुत ज़्यादा लॉस कर सकता है। सबसे बड़ी बात इसकी जो आपको जाननी चाहिए, किसी भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यह इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ ये क्या कर रहा है, एक तो कार्सिनोजेनिक इफेक्ट है ग्लाइफोसेट का, जिसके वजह से गवर्नमेंट ग्लाइफोसेट को भी परमिशन नहीं देती है। अब दिक्कत क्या हो रहा है कि अगर ये HTBt COTTON लगता है, अगर ये HTBt COTTON लगता है तो साथ में ये सुपर वीड्स को भी पैदा कर सकती है। अब सुपर वीड्स क्या होगा? सुपर वीड्स ऐसे वीड्स होंगे जो कभी मर नहीं सकता। मर नहीं सकता मतलब क्या, कोई भी हर्बिसाइड अगर इस पे अप्लाई करें तो इस पे इसका असर नहीं होगा। तो ये कैसे सुपर वीड क्रिएट होगा? देखिए, अगर आप HTBt COTTON पे ग्लाइफोसेट या किसी भी हर्बिसाइड का छिड़काव कीजिएगा तो वो मरेगा नहीं। उसके वजह से क्या होगा, साथ ही साथ ये unchecked spread of herbicide resistant create करेगा कौन? HTBt COTTON. ये बात यहां पे समझने लायक है। देखिए ये क्या करेगा, ये पॉलिनेशन तो करेगा ही, तो इसके जो पॉलिनेटर्स उड़ेंगे और जिससे भी पॉलिनेशन करेगा, जिससे भी पॉलिनेशन करेगा उसको हर्बिसाइड रेजिस्टेंट बना देगा। अब आसपास में जितने भी वीड्स होंगे, अगर वो उसके साथ भी पॉलिनेशन होता है, अगर पॉलिनेशन हुआ, क्योंकि इसके पॉलिनेशन जो है वो किसी से भी हो सकता है, ऑलमोस्ट ऐसा है, तो अगर पॉलिनेशन होगा तो उसमें भी हर्बिसाइड रेजिस्टेंट क्रिएट हो जाएगा और ये बन जाएगा सुपर वीड। अगर सुपर वीड बन गया तो इन्वायरमेंट के लिए बहुत ही खतरा है। और इकोनॉमिक लॉस कैसे होगा, क्योंकि अगर सुपर वीड बन गया तो किसी भी खेत में ये वीड मरेगा नहीं और कोई भी मेन क्रॉप होगा उसको लॉस पहुंचाएगा। तो ऑब्वियस सी बात है कि इकोनॉमिक लॉस भी है इसका और इन्वायरमेंटल लॉस तो है ही ग्लाइफोसेट की वजह से। तो ये है मेन इसका मुद्दा और इसीलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसको परमिशन नहीं दे रही है। और हमको ऐसा लगता है कि आने वाले दिनों में इसको रोका भी जा सकता है, मगर इलीगल कहीं ना कहीं इसकी खेती हो रही है और बहुत जगह पे हो रही है। अब सबसे बड़ी बात यहाँ पे यह है कि इसका सप्लाई कहाँ से हो रहा है। देखिए इसका प्रोडक्शन जो हो रहा है वो गुजरात में हो रहा है, ज़्यादातर इसका प्रोडक्शन गुजरात में हो रहा है और इसका मूवमेंट जो हो रहा है, मतलब सप्लाई जो हो रहा है वो जनरली महाराष्ट्र में हो रहा है, सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में हो रहा है। गुजरात में इसका प्रोडक्शन हो रहा है और महाराष्ट्र को सप्लाई किया जा रहा है। तो ऑब्वियस सी बात है गुजरात में भी लग रहे होंगे और महाराष्ट्र में भी लग रहे होंगे। तो ये था इसके बारे में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं फिर किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Bye bye.